इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने network को बनाना सीख जाएंगे और thin क्लाइंट का सेटअप पूरी तरीके से सीख जाएंगे। आप thin क्लाइंट कहें या एन कंप्यूटिंग कहें, कई जगह इसको thin क्लाइंट कहा जाता है, कई जगह एन कंप्यूटिंग कहा जाता है। वैसे thin क्लाइंट और एन कंप्यूटिंग होता क्या है कि एक ही सीपीयू से, एक ही कंप्यूटर से या लैपटॉप हो जिससे कि आप मल्टीपल कंप्यूटर चला सको, कनेक्ट करके network बना सको, उसे हम thin client network कहते हैं, जिसमें एक ही server होता है और मल्टीपल कंप्यूटर उससे चलते हैं, जैसा कि आप सामने देख रहे हो। ये जो है वो thin client मॉडल है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि लोग ये सोचते हैं thin client मॉडल के लिए हमको सीपीयू ही चाहिए। कतई इस पे ना जाएं कि आपको एक सीपीयू खरीदना पड़ेगा thin client मॉडल के लिए। अगर आपके पास लैपटॉप भी है ना तो आप thin client मॉडल बना सकते हो, एक लैपटॉप से मल्टीपल कंप्यूटर को कनेक्ट कर सकते हो। और इस वीडियो को देखने के बाद से तो आज से आप अपने लैपटॉप से ही अपना लैब तैयार कर सकते हैं। तो मैंने कई वीडियोस बनाए हैं ऐसे, कई वीडियोस आपको मिल जाएंगे। दो चैनल है हमारे, HackMyTuTuition और impulse technology by DurgeshSir। मैं DurgeshSir हूं और मैं डिस्क्राइब करता हूं, तो दोनों चैनल पे आपको सर्च करने में मिल जाएगा कि कैसे लैब बनाते हैं सीपीयू से, लैपटॉप से। आज हम लैपटॉप के थ्रू ये लैब बना रहे हैं। सीपीयू भी समझ लीजिए, लैपटॉप भी समझ लीजिए, कहीं भी एक ही सेटिंग काम में आती है। अब क्या करना है आपको thin client बनाने के लिए, तो आपको सबसे पहले जैसे यहाँ पे इतने मॉनिटर आप देख रहे हैं, आपको मॉनिटर लाना है। कितने कंप्यूटर, तो आप मेरे पास तो देखिए ये सात कंप्यूटर यहाँ पे, छः कंप्यूटर यहाँ पे जुड़े हुए हैं। आपको छः चाहिए, दस चाहिए, आप उतने मॉनिटर खरीद के ले आइए। नोट करते चलना है। आपको क्या करना है सबसे पहले, तो आपको मॉनिटर खरीदना है। मॉनिटर खरीदना है कितने, जितने आपको मॉनिटर चाहिए, जितने आप टर्मिनल खड़ा करना चाहते हैं। दूसरे, उसके बाद से क्या ले आएंगे आप, तो उसके बाद से आप अपना कीबोर्ड लाएंगे, माउस लाएंगे। कहाँ से लाएंगे, तो आप अपने निकट के होलसेलर को पता करें कि कहाँ पे होलसेलर है, वहाँ से जाएं, कीबोर्ड और माउस लाएं। ये जो माउस है आप होलसेलर से लेंगे तो सौ रुपये का माउस मिल जाएगा और एक सौ अस्सी रुपये या डेढ़ सौ का आपका कीबोर्ड मिल जाएगा। माउस और कीबोर्ड जितना आप टर्मिनल लेंगे, यानी जितना आप मॉनिटर लेंगे उतना ही आप माउस लेंगे, उतना ही कीबोर्ड लेंगे। ये चीज़ें तो हमने खरीद ली। इसके बाद से क्या करना है, इसके बाद से आपको मार्केट में जाके ये जो एन कंप्यूटिंग या thin client डिवाइस है, ये डिवाइस खरीद लेना है। अब ये डिवाइस जो है खरीदेंगे ज़रूर, लेकिन ऐसे डिवाइस को नहीं खरीदेंगे। ये डिवाइस क्यों नहीं खरीदेंगे आप, ऐसे डिवाइस नहीं खरीदेंगे जिसमें ऐसे कीबोर्ड और माउस के पोर्ट हो। इन पोर्ट्स को हम कहते हैं पी एस टू पोर्ट। अब क्या है कि पी एस टू पोर्ट वाले माउस कीबोर्ड बहुत कम आते हैं, इनको ढूंढने में आपको तो मिलेगा नहीं, दूसरे अगर मिलेगा भी तो कॉस्टली आएगा। तो आप ध्यान रखें कि आप पी एस टू वाले माउस कीबोर्ड वाले आप thin client जो डिवाइस है उसको ना खरीदें। वैसे कंपनी आप कोई भी चूज़ करें, डजेंट मैटर। एक अब मैं बता रहा हूँ आप कौन सा डिवाइस लेंगे।
तो यहाँ पे एक कंप्यूटर जो है वो डिस्कनेक्टेड है, मैं इसी कंप्यूटर पे बता देता हूँ आपको। आप जो है डिवाइस लेंगे वो लेंगे ऐसी डिवाइस जिसमें आपके पेन ड्राइव सपोर्टेबल हो, यानी कि यूएसबी पोर्ट उसमें हो। देखिए इसमें यूएसबी लगा हुआ है, अगर मैं इसको केबल को निकालता हूँ तो यहाँ पे आपको यूएसबी पोर्ट्स दिखाई दे देंगे। यूएसबी पोर्ट्स इसलिए लेंगे ताकि आप आसानी से उसमें कुछ भी कनेक्ट कर सकें, कुछ भी यानी कीबोर्ड, माउस, प्रिंटर, स्कैनर जो भी लगाना हो आप लगाएं। डिवाइस यहाँ पे देखेंगे तो ये भी कोई कंपनी है जिसका डिवाइस यहाँ पे लगा हुआ है। अब आपको ये डिवाइस खरीद लेना है उसके साथ से। ये डिवाइस आती है आपकी दो से ढाई हज़ार में, ढाई हज़ार का ये डिवाइस आपको खरीद लेना है। बाकी उसका पावर केबल आता है, आप पावर केबल के साथ लेके आएंगे। फिर आप क्या करेंगे, लैन केबल लाएंगे, उसके साथ आर जे फोर्टी फाइव लाएंगे, इसे काट के और यहाँ पे सेट कर देंगे। बाकी सारी की सारी चीज़ें आप देख रहे हैं इस वीडियो में दिखाई दे रहा है। वीजीए केबल, पावर केबल ये तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, या ख़रीद ही लेना है, इतनी चीज़ें खरीद लेना है। अब यहाँ पे आप इसको लगाएंगे कैसे, तो हमने क्या किया है यहाँ पे देखेंगे तो ये जो है thin client का जो डिवाइस है उसका कनेक्शन यहाँ पे हमने एक थ्री पिन लगा दिया है। एक बोर्ड में आसानी से दो तीन कंप्यूटर लगा सकते हैं, यहाँ पे लगा दिया है हमने। और, अ, सी यहाँ पे, अ, हमने मॉनिटर का क्या किया है, मॉनिटर का भी केबल यहाँ पे लगा दिया है। एक बोर्ड से ये चल रहा है, जब हमको बंद करना होता है तो हम क्या करते हैं, यहाँ से स्विच ऑफ कर देते हैं और ये कंप्यूटर बंद हो जाता है। फिर यहाँ से स्विच ऑन कर दीजिए, आपका thin client थोड़ी देर में कनेक्ट हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको इतनी चीज़ें खरीद लेनी है, कीबोर्ड, ये जो thin client डिवाइस है, माउस वगैरह ये सब खरीद लेना है। इतना खरीद के आपको सबको कनेक्ट कर लेना है। आप कहाँ केबल लगाएंगे, तो ये लाइन केबल लगा दिया मैंने। अब सारे के सारे लाइन केबल आप एक जगह पे ले जाके लगाएंगे। अब ये लाइन केबल कहाँ लगेंगे, देखिए अगर आपके पास सीपीयू है, यानी आपका कनेक्शन सीपीयू है, तो सीपीयू के जस्ट पीछे लैन केबल लगाने के पोर्ट्स आप यहाँ पे एनआईसी कार्ड लगा के कनेक्ट कर सकते हो। ये एनआईसी कार्ड देखिए कुछ नहीं करना है आपको, ये नहीं कि आप कहीं और जाओ, यहीं आपके कंप्यूटर में एनआईसी कार्ड लग जाएगा और एक दो तीन चार पाँच, पाँच कंप्यूटर आप आसानी से कनेक्ट कर पाएंगे। यहाँ पांचों के पांचों केबल लगा दीजिए, यानी कि जो लैन केबल का पहला पोर्ट है, मेरे पास यहाँ पे लैन केबल है, इसका दूसरा पोर्ट कहाँ जाएगा, इसका दूसरा पोर्ट ये जो है यहाँ पे सीपीयू में जाके लग जाएगा। तो यहाँ सीपीयू में पहला चीज़ यहाँ लगाएं। दूसरी चीज़, अगर आपके पास सीपीयू नहीं है, आप सीपीयू से कनेक्ट नहीं करना चाहते हैं तो क्या करें, तो सीपीयू से नहीं कनेक्ट करना चाहते, वैसे देखिए ये क्या है ना, ये जो आपको मॉडल दिखाई दे रहा है ये इंडिविजुअल कंप्यूटर है, ये client server नहीं है। इंडिविजुअल कंप्यूटर और client server में क्या फ़ायदा है, अगर ये कंप्यूटर ख़राब हो गया ना तो यही बंद होगा, बाकी सारे चलते रहेंगे, ठीक है। लेकिन client server में क्या होता है कि अगर एक खराब हो गया, server खराब हो गया ना, तो सारे बंद हो जाएंगे। तो ये ध्यान में रखना है, आप client server बना रहे हैं तो। अब मैं बात कर रहा था कि ये जो सारे कंप्यूटर में लैन केबल्स यहाँ से आ रहे हैं, वो लैन केबल हम कहाँ ले जाके लगाएंगे। तो सबके लैन केबल देखिए, सबके लैन केबल एक जगह पे कनेक्ट किया है हमने यहाँ पे। ये जो है वो स्विच है, ये सात सौ का स्विच आता है, छः सात सौ का मार्केट में आपको स्विच मिल जाएगा। देखिए सारे के सारे केबल यहाँ पे हमने लगा दिए हैं।
एक जो तार ये देख रहे हैं किनारे निकल रहा है, ये तार देखते हैं कहाँ जा रहा है। ये तार जा रहा है आपके कंप्यूटर में और ये तार आके कंप्यूटर में यहाँ लगा हुआ है। आप देख रहे हैं यहाँ पे कनेक्टेड है, ये कनेक्शन यहाँ हुआ है, यानी ये कनेक्शन यहाँ कंप्यूटर में आके लगा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, सारे कंप्यूटर को स्विच से जोड़ देंगे। स्विच से जोड़ने के बाद से एक लैन केबल लाएंगे। लैन केबल लाके कंप्यूटर में आपको जिस भी कंप्यूटर से चलाना है, सीपीयू चलाना है, आपको इंडिविजुअल लैपटॉप से चलाना है, उसके आप network पॉइंट पे लगा देंगे आर जे फोर्टी फाइव को। अब आगे क्या करना है ये मैं बताता हूँ। इसके बाद से आप क्या करेंगे, तो आप अपने कंप्यूटर में जाएंगे और यूज़र क्रिएट करेंगे। यूज़र क्रिएट करने के लिए क्या करना होगा, तो आप माई कंप्यूटर पे जाएंगे। मैं यहाँ पे चलता हूँ दिस पीसी पे, यहाँ पे मैंने क्लिक किया है, यहाँ दिस पीसी पे, यहाँ पर राइट क्लिक करना है और प्रॉपर्टीज़ में चले जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद से नॉट प्रॉपर्टीज़ सॉरी, आपको जाना है माई यहाँ पे दिस पीसी पे क्लिक करना है और मैनेज पे चलना है। कहाँ चलना है, मैनेज पे। मैं चलता हूँ मैनेज पे। तो यहाँ हम मैनेज पे आते हैं और मैनेज पे आने के जस्ट बाद अब क्या किया है मैंने ये देखना है। तो आपको जाना है यूज़र्स एंड ग्रुप पे। मैं यूज़र्स एंड ग्रुप के खोलता हूँ और यहाँ यूज़र्स पे मैं आ जाता हूँ। यूज़र्स पे हम आ गए और यहाँ आके एक यूज़र मैंने बनाया था वीडियो के लिए, इस यूज़र को मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ और आपको यूज़र बनाना है। अब यूज़र बनाने के लिए यहाँ पे आप राइट क्लिक करेंगे और न्यू यूज़र पे क्लिक कर देंगे। भैया देखिए यहाँ पे पांच यूज़र दिखाई दे रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच। अब क्या करना है, आपको यूज़र क्रिएट कर लेना है। मैं टाइप करता हूँ U S E R user six बनाता हूँ मैं, क्योंकि फाइव बना हुआ है। फुल नेम छोड़ देना है, डिस्क्रिप्शन छोड़ देना है, पासवर्ड जरूर देना है। पासवर्ड यहाँ पे आप देंगे जो भी देना हो, मैंने यहाँ पे पासवर्ड दे दिया वन टू थ्री। कोई इजी पासवर्ड दे जिससे कि यूज़र अगला लॉगिन कर पाए। यहाँ पे पासवर्ड दे दिया। देखिए यहाँ पे क्लिक है, user must change password at next login. यहाँ पे क्या है ना कि अगर आप इस पे छोड़ देते हैं ना तो आपके कंप्यूटर में प्रॉब्लम आनी ही आनी है, क्योंकि तीस दिन बाद ये एक्सपायर हो जाएगा और आपसे क्या होगा कि आपसे चलेगा ही नहीं, कंप्यूटर बंद हो जाएगा। तो इस सेक्शन को हटा देना है और पासवर्ड नेवर एक्सपायर पे क्लिक करके क्रिएट कर देना है। मैंने क्रिएट किया है, जैसे क्रिएट पे मैं क्लिक करूंगा और इसे बंद करूंगा, यहाँ पे देखेंगे यूज़र सिक्स अपने आप ही बन गया है। अब यूज़र का फ़ायदा क्या है, यूज़र का फ़ायदा कि जितने कंप्यूटर है ना सारे यूज़र से चल रहे हैं। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे यूज़र थ्री से चल रहा है, इसका पासवर्ड वन टू थ्री है। यहाँ भी यूज़र फोर से चल रहा है, इसका पासवर्ड वन टू थ्री है। सबके यूज़र आपको बनाने होंगे। तो यूज़र आपको जितने कंप्यूटर है उतने यूज़र आप बना लें। मैंने यहाँ पे छः छः यूज़र बना लिया है क्योंकि मुझे छः के छः को जोड़ना है। अब यूज़र बनाने के जस्ट बाद हम क्या करेंगे, तो हम जाएंगे फिर माई कंप्यूटर पर राइट क्लिक करेंगे। यहाँ पे जाके राइट क्लिक करना है और प्रॉपर्टीज़ में जाना है। ये प्रॉपर्टीज़ में मैं आ गया, यहाँ पे एडवांस सिस्टम सेटिंग में जाना है और यहाँ जाने के बाद से हमको रिमोट पर क्लिक करना है।
रिमोट पे क्लिक करने के बाद से ये जो ऑप्शन है allow remote connection to this computer, यहाँ पे क्लिक करके इसे चेक करके और सेलेक्ट यूजर पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखेंगे तो पांच यूजर आपको दिखाई दे रहा है, छठा यूजर यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे क्या करना है ना, यहाँ पे आपको एक भी यूजर नहीं मिलेगा जब आप नया नया बनाएंगे तो। यहाँ पे पांचों यूजर ऐड करना है। कैसे ऐड करना है, तो आपको इस बटन पे क्लिक करना है ऐड पे, और क्या कर देना है, एडवांस में जाना है। एडवांस में जाने के बाद से आपको फाइंड नाउ पे क्लिक करना है। फाइंड नाउ पे क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ पे यूजर मिल जाएंगे। यूजर सेलेक्ट कर लेना है आपको, मैंने यूजर सिक्स यहाँ पे देखिए सेलेक्ट कर लिया है और ओके कर देना है। ये देखिए टू टाइम्स ओके करेंगे, वो यूजर आपका यहाँ पे दिखाई देने लगा। एंड ओके कर दीजिए, ये यूजर रिमोटली सारे के सारे ऐड हो गए। अब यूजर ऐड हो जाने के जस्ट बाद हमको क्या करना है, तो हमको फायरवॉल ऑफ करना है। फायरवॉल ऑफ नहीं करेंगे तो फायरवॉल अदर्स को कनेक्ट नहीं होने देगा। तो हम क्या करेंगे, अदर्स को कनेक्ट करने के लिए हम फायरवॉल ऑन करेंगे। कैसे ऑन करेंगे, ऑफ करेंगे, तो F I R E firewall. देखिए यहाँ पे फायरवॉल का ऑप्शन आ रहा है, कंट्रोल पैनल फायरवॉल, बस फायरवॉल लिख देना है, सर्च कर लेना है और यहाँ पे जाके firewall turn window firewall on off, और यहाँ जाके और फायरवॉल को ऑफ पे क्लिक करके ओके कर देना है। यहाँ पे मैंने ओके किया हुआ है, फायरवॉल बंद हो गया। अब क्या करना है इसके बाद से, इसके बाद से आपको अपने कंप्यूटर में आईपी सेट करना है। किस कंप्यूटर में, एडमिन कंप्यूटर जिससे आपको कनेक्ट करना है, वहां पे आपको आईपी सेट कर देना है। आईपी सेट करने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी है, यहाँ पे राइट क्लिक करके ओपन network एंड सेटिंग पे जाना है, शेयरिंग पे जाना है। यहाँ पे जाएंगे, चेंज अडाप्टर सेटिंग पे जाएंगे, उसके बाद से यहाँ पे ईथरनेट मिलेगा, राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज में जाएंगे, आईपी इसका सेट करना है, मुझे आईपीवी फोर में जाना है और प्रॉपर्टीज पे क्लिक कर देना है। यहाँ जाने के जस्ट बाद जो आईपी यहाँ पे दिखाई दे रही है वो आईपी आप भर दीजिए। ये आईपी आपके कंप्यूटर की होगी, ये आईपी मैंने यहाँ पे भर दिया। अब जाना है आपको अपने सारे कंप्यूटर में और यूजर क्रिएट करना है। जैसे ही आप नई डिवाइस लगाएंगे ये चीज़ें आपके सामने खुल के आ जाएंगी। आपको यहाँ पे न्यू यूज़र पे क्लिक करना है और न्यू यूज़र करके क्लिक करके ये चीज़ें जो आपको दिखाई दे रही हैं, ये हो गया और सेटिंग हो गया, ये दो चीज़ें आपको भर लेना है। अब देखिए मैं बता दूं, यहाँ सेटिंग में आया हूँ मैं, ये जो आईपी है ना वो इसी कंप्यूटर की है, ये यूज़र की है, यानी यूज़र ये थ्री है तो यूज़र थ्री की है। और यहाँ पे जो आई रूट है वो है एडमिन का। और यहाँ पे आप देखेंगे कनेक्ट में तो यहाँ पे जो आईडी है, आईपी है, इस आईपी को यहाँ पे एडिट पे आए, इस आईपी को हमने भरा है, ये है एडमिन मेन कंप्यूटर की आईपी, यूजर का नाम और उसका पासवर्ड जिसको कनेक्ट कराना है, बाकी सेव कर देना है। ऐसे आप हर एक कंप्यूटर में जाके सेट करेंगे। यहाँ पे मैंने सेट कर दिया। अब क्या करना है, तो अब अपने कंप्यूटर में server पे फिर से आ जाना है। हमने इतना सेटिंग कर लिया है, अब हम server पे आते हैं। अब आपको एक फाइल डाउनलोड करनी है। वो फाइल आपको कहाँ से मिलेगी? वो फाइल आपको आ, ये R D R D P wrap नाम का एक फाइल है, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है, जिसे मैंने बखूबी डाउनलोड करके रखा हुआ है। अब मैं अपनी ड्राइव में चलता हूँ और उसको मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पे आएंगे तो ये आपका आर डी रैप नाम से एक फाइल बना हुआ है। अब सबसे पहले क्या करना है, अगर आप ऐसे कनेक्ट कराएंगे, अब आपको क्या करना है, तो हम क्या करते हैं सबसे पहले यहाँ पे आर आर डी पी चेक करते हैं। जब चेक करेंगे तो वो दिखाएगा कि ये सारे यूज़र आपके चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं। यहाँ पे जाएंगे तो वो सारे यूज़र चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं यहाँ पे शो कर देगा। सबसे पहले यहाँ पे जाना है इंस्टॉल पे और हमको सारे यूज़र कनेक्ट हो ये इंस्टॉल कर देना है। रन एज एडमिन करेंगे और हम इसे रन करा देंगे। उसके बाद से क्या करेंगे, आर डी पी विन इंस्टॉल पे जाएंगे और यहाँ पे इसको डबल क्लिक करके रन करा देंगे। अब हमारा पूरा का पूरा कंप्यूटर सिस्टम कनेक्ट हो चुका है। अब कोई भी यूज़र जो है इससे आसानी से कनेक्ट होके चलने लगेगा। उसके बाद से कंप्यूटर को आपको करना है रीस्टार्ट, और रीस्टार्ट करने के जस्ट बाद आपका कंप्यूटर ऑन हो जाएगा। फिर आप अपने कंप्यूटर को network से जोड़ के चला सकते हैं। इसके बाद से आपको क्या करना है, चला सकते हैं। इसके बाद से आपको कुछ नहीं करना है, कंप्यूटर चलाना है और मुझे बताना है। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं सॉल्व करूंगा आपकी प्रॉब्लम को। Thanks for watching. मैं हूं दुर्गेश मिश्रा, मैं शेयर करता हूं टेक्निकल आइडियाज़। कोई भी प्रॉब्लम हो network की आप जरूर शेयर करें। Thank you, bye bye, good night.